हेलो my dear friends, मैं दीक्षा चौधरी, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल sankalp hamara में। आज के इस video में हम reproductive system के बारे में जानने वाले हैं और इससे पहले की video में हमने अन्य अन्य भाग के बारे में जाना और आज हम किसके बारे में जानने वाले हैं? reproductive system के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो ये डायग्राम है ये है स्पर्म का। किसका है ये? स्पर्म का। हम यहाँ लिख लेते हैं स्पर्म। एंड सेकंड जो ये वाला डायग्राम है ये डायग्राम है male reproductive system का। किसका है ये? male reproductive system यानी पुरुष जनन तंत्र का। इसके बाद में हम फीमेल reproductive system भी पढ़ेंगे, लेकिन आज हम पढ़ने वाले हैं male reproductive system के बारे में। तो पहले मैं इस डायग्राम के बारे में थोड़ा-थोड़ा बताऊंगी कि कहाँ कौन सी चीज है, उसके बाद हम जानेंगे कि कौन सा पार्ट क्या काम करता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। मेल में दो इस तरह के ऑर्गन्स होते हैं, इनको हम बोलते हैं टेस्टीज। क्या होते हैं ये? टेस्टीज। दो टेस्टीज होती है मेल में। उसके बाद इसके जो बाहरी ये जो लेयर है, ये जो बाहरी इसके ऊपर परत सी होती है, इसको बोलते हैं हम एपिडिडिमस। क्या बोलते हैं? एपिडिडिमस। ये क्या, ये क्या काम करती है? ये इस टेस्टिस को सुरक्षा प्रदान करती है। अब यही एपिडिडिमस एक इस तरह की ट्यूब से जुड़ी होती है, नली से। इस नली को हम बोलते हैं, इस नली को बोलते हैं वेस डिफरेंस। क्या बोलते हैं? Vas deferens. उसके बाद जब ये वेस डिफरेंस किस में जाकर मिल जाती है? यूरेटर में, सॉरी यूरिनरी ब्लैडर में। अब ये वेस डिफरेंस कहाँ आकर मिली? ये है यूरिनरी ब्लैडर। ये जो इस तरह की बनी हुई है ये पूरी क्या है? Urinary bladder. उसके बाद यूरिनरी ब्लैडर के बाद जो हमारे ये जो पोर्शन है इस तरह के, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं seminal, seminal vessels, seminal vessels. क्या बोलते हैं? Seminal vessels. उसके बाद जो इस तरह की ग्लैंड है ये क्या है? ग्लैंड्स। ग्लैंड से क्या होता है? हार्मोन्स का सिक्रेशंस होता है। तो ये जो ग्लैंड्स हैं इसको हम बोलते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड। क्या बोलते हैं? Prostate gland. उसके बाद हमारी ये जो एक ट्यूब, हमारे यूरिन, जो हमारी ये वेस डिफरेंस थी, ये किस में आकर मिली? गॉल यूरिनरी ब्लैडर में जाकर मिली। अब उसके बाद ये जो ट्यूब है, अब जो ये ट्यूब है एक यूरेथ्रा, जो ये पतली ट्यूब में बढ़ जाती है, इसको हम क्या बोलते हैं? यूरेथ्रा। यूरेथ्रा के ही थ्रू यूरिन जो है पास आउट होता है। साथ में स्पर्म, स्पर्म या सीबम जो निकलता है वो भी किसके थ्रू निकलता है? यूरेथ्रा के थ्रू ही निकलता है। उसके बाद जो हमारा ये जो पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं? ये जो हमारा पार्ट है इसको हम बोलते हैं पेनिस। क्या बोलते हैं? पेनिस। क्या बोलते हैं? पेनिस। रिप्रोडक्शन में पेनिस का सबसे महत्वपूर्ण योगदान है और पेनिस के थ्रू ही स्पर्म जो है, स्पर्म सेल्स जो होते हैं वो फीमेल के अंतर्गत जाते हैं। देन अब हम समझने वाले हैं कि कौन सा पार्ट का क्या वर्क होता है। सबसे पहले हम समझेंगे टेस्टिस को। टेस्टिस में क्या होता है? टेस्टिस में स्पर्म का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? स्पर्म का निर्माण होता है। टेस्टिस में किसका निर्माण होता है? टेस्टिस में स्पर्म का निर्माण होता है। स्पर्म जो है किसके काम आते हैं? महत्वपूर्ण योगदान है इनका रिप्रोडक्शन में, इसीलिए टेस्टिस को हम महत्वपूर्ण पुरुष का महत्वपूर्ण तंत्र बोलते हैं, महत्वपूर्ण तंत्र बोलते हैं रिप्रोडक्शन के लिए। सबसे मुख्य अंग कौन सा है पुरुष का रिप्रोडक्शन के लिए? रिप्रोडक्शन के लिए मुख्य अंग है टेस्टिस, क्योंकि इसी में ही स्पर्म का निर्माण होता है। और ये स्पर्म्स लगभग कितने होते हैं? एक बार में लगभग सात एम एल जो है स्पर्म का रिलीज होते हैं। एक बार में कितने होते हैं? एक बार में होते हैं सात एम एल। एक बार में सात एम एल जो इन स्पर्म्स हैं बनते हैं। उसके बाद स्पर्म जो है वो किस टेम्परेचर पर जीवित रह सकते हैं? लगभग थर्टी डिग्री सेल्सियस तक के टेम्परेचर पर, थर्टी डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर स्पर्म जीवित रह सकते हैं। लेकिन हमारी बॉडी का टेम्परेचर क्या होता है? थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। लेकिन गॉड ने इस तरह व्यवस्था की गई है कि ये जो हमारे टेस्टीज हैं ये क्या है? ऑर्गन्स ये शरीर के अंदर नहीं बाहर रहते हैं, इसीलिए इनका टेम्परेचर क्या होता है? लो होता है। और साथ में स्पर्म को नरिशमेंट में मिलता रहता है, जिसकी वजह से नमी बनी रहती है। तो इस वजह से स्पर्म जो है वो थर्टी डिग्री सेल्सियस तक रह सकते हैं जीवित। जैसे ही स्पर्म बनते हैं कहाँ? टेस्टीज में। स्पर्म कहाँ बनेंगे? टेस्टीज में। अब स्पर्म टेस्टीज में अगर मान लीजिए बन गए, उसके बाद ये स्पर्म कैसे जाएंगे? उसके बाद ये स्पर्म इस जो वेस डिफरेंस है, एक नली होती है, ट्यूब होती है, उसको हम बोलते हैं वेस डिफरेंस। क्या बोलते हैं? Vas deferens. ये दोनों तरफ है, इस तरफ भी है और साथ में इस तरफ भी है। अब जो स्पर्म है, स्पर्म सेल जो है वो वेस डिफरेंस के थ्रू किस में जाएंगे? वेस डिफरेंस के थ्रू यूरिनरी ब्लैडर में आएंगे। अब यूरिनरी ब्लैडर में यूरिन भी आता है और साथ में स्पर्म सेल्स भी इसमें जा रहे हैं, यानी स्पर्म भी जा रहे हैं और यूरिन भी आ रहा है यूरिनरी ब्लैडर में। अब इस ट्यूब के जरिए स्पर्म कहाँ जाएंगे? अब इस ट्यूब के जरिए स्पर्म इस यूरेथ्रा में जाएंगे, यूरेथ्रा में जाएंगे। अब क्या होगा, क्योंकि male reproductive system में यूरिन और स्पर्म जो है उनका केवल एक ही मार्ग होता है जिसके थ्रू एक्सक्रेशन होता है। फीमेल में अलग-अलग मार्ग होते हैं। तो इसलिए जब यूरिन पास आउट हो, जब यूरिन निकले तो उसके लिए एक गेट होना चाहिए जिससे कि स्पर्म ना निकले। उस गेट को हम बोलते हैं प्रो प्रोस्टेट ग्लैंड क्या करती है? प्रोस्टेट ग्लैंड क्या करती है उस टाइम पे जब यूरिन पास आउट होता है तो इस, इसके लिए, स्पर्म के लिए गेट को बंद कर देती है और उस समय स्पर्म नहीं निकलती। उस समय क्या होता है? उस समय केवल यूरिन पास आउट होता है। और जब ये प्रोस्टेट ग्लैंड में कमी आने लगती है, कुछ खराब हो जाती है, तो पुरुषों में अधिकतर बीमारी पाई जाती है प्रोस्टेट ग्लैंड में, मतलब कैंसर की समस्या पाई जाती है। उस कैंसर की समस्या में क्या होता है, यूरिन में ब्लड आने लगता है और अलग-अलग सिम्टम्स दिखाई देते हैं। तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड के खराब हो जाने से पता चलता है। साथ ही साथ अब जो हमारा स्पर्म है वो उसको मेनली जो स्पर्म को फीमेल बॉडी तक पहुंचाने का कार्य करता है वो करता है हमारा पेनिस। पेनिस के थ्रू, पेनिस के थ्रू ही फीमेल बॉडी तक स्पर्म जाता है और उसके बाद फ्यूजन होता है, देन फिर बेबी और फिर जाइगोट और इस तरह का एम्ब्रो का निर्माण होता है। उस आ, साथ ही साथ जो हमारा प्रोस्टेट ग्लैंड का काम एक तो रहता है गेट को बंद करना और प्रोस्टेट ग्लैंड एंड सेमिनल, ये वाली जो है इसको हम क्या बोलते हैं, seminal vessels, seminal vessels, seminal vessels और प्रोस्टेट ग्लैंड क्या करती हैं, नरिशमेंट देती हैं स्पर्म्स को। क्या देती हैं? नरिशमेंट, पोषण देती हैं स्पर्म को। स्पर्म को आ, क्या चाहिए? ऊर्जा भी चाहिए, ताकत भी चाहिए, क्योंकि वो मूवमेंट करता है इसीलिए। तो नरिशमेंट कौन देता है स्पर्म को? सेमिनल वेसल्स और प्रोस्टेट ग्लैंड। देन अब क्या होता है, अब हम स्पर्म की ओर बढ़ते हैं कि स्पर्म किस तरह का दिखाई देता है। स्पर्म का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है। ये क्या है हमारा स्पर्म। स्पर्म की जो आगे वाली भाग रहता है, ये वाला जो आगे वाला भाग है इसको बोलते हैं हम हेड, पूरा क्या बोलता है हेड। और जो बाहरी भाग है उसको हम क्या बोलेंगे, एक्रोसोम। क्या बोलेंगे, एक्रोसोम। अब इस स्पर्म में एक न्यूक्लियस भी होता है। क्या होता है, न्यूक्लियस भी होता है। साथ ही साथ इसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, जिसको हम मिड सेक्शन बोलते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया की सहायता यानी स्पर्म में स्वयं भी ऊर्जा का निर्माण हो रहा है, जिससे ये आगे गति कर सकता है। और अब इसका जो पीछे वाली टेल रहती है इसको हम बोलते हैं फ्लैजिलम। फ्लैजिलम क्या काम करती है, फ्लैजिलम के थ्रू ही स्पर्म आगे की ओर गति करता है। अगर ये नहीं हो, फ्लैजिलम नहीं हो, तो स्पर्म आगे की ओर गति नहीं कर पाएगा। जिस तरह फीमेल में जो एग का निर्माण होता है उसमें कोई टेल नहीं होती, तो वो आगे की ओर मूवमेंट भी ज्यादा नहीं कर पाता। लेकिन स्पर्म में टेल होती है जिसकी ओर ये आगे की ओर मूवमेंट करता है और फ्यू, देन फ्यूजन और देन फिर जाइगोट और बेबी का एम्ब्रियो का निर्माण होता है। तो ये है male reproductive system जो हमने समझा। एक बार हम दोबारा से रिवाइज करते हैं इसको। तो हम एक बार दोबारा से रिवाइज करते हैं male reproductive system को। सबसे पहले हमने पढ़ा ये वाला पार्ट, इसको हम क्या बोलते हैं? टेस्टिस। टेस्टिस में हम पहले बताना भूल गए, टेस्टिस में एक हार्मोन्स और रिलीज होता है जिसको हम टेस्टोस्टेरोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन क्या करता है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन ही आ, मेल को रिप्रोडक्टिव के लिए तैयार करता है, यानी जनन के लिए तैयार करता है। ये लगभग लड़कों में 12 वर्ष के बाद रिलीज होना स्टार्ट, ये लड़कों में लगभग 12 वर्ष के बाद यानी 12 ईयर के बाद बनने स्टार्ट होते हैं। उस टेस्टोस्टेरोन जब बनने लगते हैं, किस में बनते हैं? ये टेस्टीज में बनते हैं। टेस्टीज में बनते हैं टेस्टोस्टेरोन, ये हार्मोन रिलीज करता है। इसके थ्रू क्या होता है? इसके थ्रू जो बॉयज हैं और मेल हैं उनकी जो आवाज़ है वो भारी होने लगती है, साथ ही साथ उनके दाढ़ी आने लगती है और मूछें आने लगती हैं और पूरे शरीर पर बाल बाल आने लगते हैं। वो किसकी वजह से आते हैं? वो टेस्टोस्टेरोन की वजह से आते हैं। ये द्वितीय लक्षण होते हैं male reproductive system के। पहले जो लक्षण होते हैं वो पहले जो ऑर्गन्स होते हैं, प्राथमिक अंग जो होते हैं male reproductive system के, जो सीधे सीधे भाग लेते हैं रिप्रोडक्शन में, और ये कौन से होते हैं? ये द्वितीय लक्षण होते हैं, द्वितीय ऑर्गन्स होते हैं जिनकी सहायता से मेल रिप्रोडक्टिव यानी मेल की पहचान होती है। हमने पढ़ा टेस्टिस से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का निर्माण होता है। उसके बाद हमने देखा साथ ही साथ स्पर्म का निर्माण होता है। स्पर्म जो सहायता करते हैं रिप्रोडक्शन में, और स्पर्म बनने के बाद वो किस में जाते हैं? वो इस तरह की, उसके ऊपर हमने एक एपिडिडिमिस भी पढ़ा। एपिडिडिमिस एक ऊपर लेयर होती है जो उसकी क्या करती है, सुरक्षा करती है टेस्टिस की। एपिडिडिमिस के बाद जो स्पर्म या शुक्राणु जो है वो कहाँ जाते हैं? वो इस वेस डिफरेंस के थ्रू होते हुए इसमें जाते हैं यूरेथ्र में। किसमें जाते हैं? यूरेथ्र में। और पेनिस, यूरेथ्र और पेनिस के थ्रू किसमें जाते हैं? फीम, फीमेल reproductive system में जाते हैं। और क्या करते हैं? बेबी या फिर बेबी या फिर फ्यूजन करते हैं, जिसका बेबी, जिससे बेबी का निर्माण होता है। अब क्या होता है, जो सेमिनल वेसल्स जो हमने पढ़ा, सेमिनल वेसल्स और प्रोस्टेट ग्लैंड क्या करती हैं? सेमिनल वेसल्स और प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो नरिशमेंट देती हैं, स्पर्म को पोषण देती हैं, जिससे कि वो क्या कर सके, आगे की ओर मूवमेंट कर सके। और यूरिनरी ब्लैडर क्या होता है? यूरिनरी ब्लैडर एक ऐसा माध्यम है जिसमें से हमारा जो शुक्राणु या फिर स्पर्म जो है वो जाता है और साथ में यहाँ से यूरिन भी जाता है। तो ये एक ऐसा मार्ग है जहाँ से दोनों जाते हैं यूरिनरी ब्लैडर के थ्रू।
ये हमने पढ़ा। उसके बाद हमने आगे पढ़ा, ये हम प्रोस्टेट ग्लैंड के बारे में पढ़ चुके हैं। उसके बाद यूरेथ्रा है, आगे वाला मार्ग। यूरेथ्रा के थ्रू क्या जाता है, यूरेथ्रा के थ्रू यूरिन का एक्सक्रेशन होता है और साथ में जो हमारा स्पर्म है वो भी इसी के थ्रू जाता है। देन यहाँ पर हमारा ये male reproductive system कंप्लीट होता है और हम इसकी ओर बढ़ते हैं। स्पर्म, स्पर्म में देखा हमने, स्पर्म में क्या होता है, एक आगे का भाग होता है जिसको हम हेड बोलते हैं और इसका जो ये वाला भाग है आगे वाला, इसको हम एक्रोसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक्रोसोम। जो बाहरी लेयर है इसको क्या बोलते हैं? एक्रोसोम। उसके बाद हमने देखा जो स्पर्म है उसमें न्यूक्लियस भी होता है, क्योंकि ये पेपर की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और पेपर में पूछा भी गया है कि स्पर्म में कौन-कौन से अंग ऑर्गन्स जो है पाए जाते हैं। तो ये हमें जानने, जानने चाहिए, क्योंकि पेपर में अगर आपको नंबर्स लेने हैं तो ये हमें पढ़ना पड़ेगा। तो एक्रोसोम पाया जाता है, साथ में जो मिडिल का पार्ट होता है उसको हम न्यूक्लियस बोलते हैं, यानी स्पर्म में न्यूक्लियस भी पाया जाता है। और इसका जो मिड सेक्शन होता है उसमें माइटोकॉन्ड्रिया होता है, माइटोकॉन्ड्रिया जो ऊर्जा का निर्माण करती है। इसकी जो टेल होती है, पूंछ होती है, वो क्या, आ, वो उसको हम क्या बोलते हैं? फ्लैजेलम। क्या बोलते हैं? फ्लैजेलम। ये क्या काम करती है? टेल जो है इसके ही सहायता से जो स्पर्म है वो आगे की ओर मूवमेंट करता है, देन फिर रिप्रोडक्शन में सहायता हेल्प करता है। तो यहाँ तक हमने क्या पढ़ा? यहाँ तक हमने reproductive system पढ़ा। आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो। अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट video.